भाई राम राम सभी भाइयों को। <clears throat> मैं अपना Rajesh don. सभी भाई एक बात सुनो, सबके लिए गुड न्यूज़ है। किस चीज़ की है ये आपको मैं बताऊंगा। भाई श्याम जी बाबा है हमारा, जो सीकर ज़िला में स्थित है। जो इतने श्रद्धालु जाते हैं, करोड़ श्रद्धालु जाते हैं वहाँ पर दर्शन के लिए, उनके लिए बड़ी मतलब राहत है एक तरह से, क्योंकि जो पहले मतलब भीड़ भड़ंका था वो आपको अब इतना नहीं मिलेगा। मतलब भीड़ तो मिलेगी, जो व्यवस्था है उसको सही सही रूप से कर दिया गया, मतलब कोई यात्री परेशान ना हो। भाई जैसे कि पहले हम जाते थे तो जैसे मंदिर में प्रवेश कर रहे और वहाँ पर मतलब तीन चार लाइन समथिंग, तीन चार लाइन ही थी मेरे हिसाब से, क्यों मैं भी जाता हूँ, भीड़ भड़ंका में इतनी याद भी नहीं होगी। और अब उस लाइन को सोलह लाइन कर दी गई है। जो मंदिर है ना, सोलह लाइन कर दिए हैं, मतलब जो भी श्रद्धालु हैं आराम से प्रवेश करेंगे मंदिर में। और उसमें पहले कितना मतलब दर्शन होते थे लोगों के, ये मेरे को पता नहीं, काफ़ी खूब लोग आते हैं, लेकिन अब दिन में पंद्रह लाख, एक दिन में पंद्रह लाख श्रद्धालु श्याम जी बाबा के दर्शन करेंगे। मतलब औसत आ रही है ये सात हज़ार घंटा समथिंग, सात हज़ार घंटा मतलब श्रद्धालु वो करेंगे, ठीक है, दर्शन करेंगे बाबा के। और भाई मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, जो कि ग्राउंड था, जो कच्चा ग्राउंड था ना, वो उसको सीमेंटेड कर रहे हैं ताकि श्रद्धालुओं भाई परेशानी ना हो सके, आराम से बाबा के दर्शन कर रहे हैं, ठीक है। और उसमें एक सिस्टम और दिया गया है जो कि हमारे लिए एक तरह से मतलब क्या बताऊँ मैं आपको, खुशी का एक तरह से खुशी का राज नो समझ लो ना, जो कि देश का जो पहला मंदिर होगा, देश का पहला मंदिर होगा जो एक मंदिर में सोलह लाइन लगेंगी, एक मंदिर में सोलह लाइन। खुशी का पल है भाई साहब ये, क्योंकि नहीं मंदिर तो सभी के सारे हैं, हम हमारे लिए, क्योंकि भाई हमारे जो भी भाई हैं सभी के लिए बात बढ़िया है, लेकिन फिर भी सोलह लाइन लगेंगी अपने यहाँ पर श्याम जी महाराज जो सीकर में स्थित हैं, ठीक है। और उसमें अपन को फ़ायदा होगा, दर्शन जल्दी करेंगे, पहले ज़्यादा लाइन में लगने पड़ता था, अब वो सिस्टम हट जाएगा इसमें, मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो भाई जो भी श्रद्धालु हैं तो तैयार रहना, फरवरी में चलेंगे भाई और बाबा के दर्शन करेंगे। और मैं यही कामना करूँगा, सभी श्रद्धालु हैं जो बाबा से लगाव रखते हैं, भगवान उनकी मनोकामना पूरी करेगा। जय श्याम जी महाराज की जय।